दोस्तों, मेरे पास ये 150 वाट का बोर्ड आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये दोस्तों चलता चलता बंद हो जाता था और चलते चलते अपने आप ही चल जाता था। तो दोस्तों ये बेस में लगता है, मतलब जो आपकी वे नहीं होती, बेस ट्यूब बोलते हैं इसे, उसमें लगता है ये बोर्ड। ये किसी कस्टमर ने मेरे पास भेजा है और हम इसे रिपेयर करेंगे। तो ये 12 वोल्ट से चढ़ने वाला है और 150 वाट ये आउटपुट देता है, क्योंकि इसमें N J W zero three zero two वाले ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, दो पेयर, सॉरी एक पेयर लगा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे हमें इसको रिपेयर करना होगा। रिपेयर करने से पहले इसमें समझना होगा, देखिए दो मॉसफेट इधर लगे हुए हैं। अब ये मॉसफेट किस चीज़ के लगे हैं मैं आपको बता देना चाहता हूँ। हमारी 12 वोल्ट आती है इन पे और आईसी हमारी इनको पल्स देती है, मतलब ड्राइव करती है। और इसमें ड्राइव करने के बाद जीरो छः जीरो छः वोल्ट निकलती है और हमारे एक छोटा सा एक ट्रांसफार्मर लगा था ट्रोइडल, वो हमारी जीरो छः जीरो छः से मतलब छः जीरो छः से हमारी दोस्तों तीस जीरो तीस में वो कन्वर्ट करके कैपेसिटर पे वोल्टेज देता है, मेन कैपेसिटर, यानी कि उसे चलाने के लिए, सिस्टम को, एम्पलीफायर सिस्टम को चलाने के लिए। तो दोस्तों अब हम वही चेक करेंगे दोस्तों, आर ई एम को और प्लस बारह वोल्ट को हम एक जगह मिला देंगे, क्योंकि आर ई एम इसकी आई सी को सिग्नल देने के लिए होता है बारह वोल्ट का। तो ये हमने एक जगह मिला दी और ग्राउंड, तो हम इसे 12 वोल्ट इनपुट देंगे और देखेंगे कि इस सेट में प्रॉब्लम क्या है। सेट में प्रॉब्लम सबसे पहले यह है कि फ़िलहाल ये अब ऑन ही नहीं हो पा रहा है। अगर ऑन हो भी जाता है किसी वजह से तो दोस्तों चलते चलते फिर बंद हो जाता है, फिर अपनी इच्छा से चल जाता है, अपनी फिर चलता भी नहीं है। मतलब ऐसी कंडीशन में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा दिक्कत बन जाती है जब ऐसी समस्या बनती है। तो देखिए दोस्तों हम स्टेप बाय स्टेप समझाएंगे। सबसे पहले आपको दिखा देना चाहते हैं ये बारह वोल्ट है, ये देखिए बारह पॉइंट थर्टी नाइन वोल्ट आ रही है, ठीक है। अब इसी को हम दोस्तों बारह वोल्ट यहाँ पे इनपुट करा देते हैं। यहाँ पे देखिए पहले नंबर का ग्राउंड है और दूसरे नंबर का बारह वोल्ट और आर ई एम है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे बारह वोल्ट कनेक्ट कर दिए देखिए, और इसमें ग्राउंड को भी कनेक्ट कर लेंगे। सबसे पहले ऐसी चीज़ में हमें फ्यूज़ चेक करना होता है। फ्यूज़ हमें देखने में फिजिकली ठीक लग रहा है। यहाँ पे जो फ्यूज़ देख रहे हो, यह फ्यूज़ लगा हुआ है जस्ट पहला सा इसके बराबर में। तो फ्यूज़ के बाद यहाँ पे एक छोटा सा दो कैपेसिटर भी हैं यहाँ पे, और उसके आगे भी कैपेसिटर। यहाँ पे एस एम जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, ये वाला जो ट्रांसफार्मर टोरॉयडल ट्रांसफार्मर जो लगा हुआ है यहाँ पे, इससे हमारी आउटपुट आती है। तो सबसे पहले बारह वोल्ट देखेंगे कि सर्किट पे जा रही है नहीं जा रही है फ्यूज़ से पार। तो फ्यूज़ से पार होते ही यहाँ पे एक कैपेसिटर लगा हुआ है, दिखा सकता हूँ मैं आपको। ये देखिए, पहले तो उन कैपेसिटर पे चेक कर लेता हूँ सेकेंडरी वालों पे। ये देखिए सेकेंडरी वाला जीरो पॉइंट कुछ वोल्ट है। ये जो प्राइमरी का कैपेसिटर है ये देखिए बारह पॉइंट थर्टी नाइन, यानी कि वही वोल्टेज आ रहे हैं जो हमने दिए हैं। सो देखिए अगर फ्यूज उड़ता तो दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज नहीं आते, सीधी सी बात है। और सीधा ये जा रहे हैं हमारे मॉसफेट पे। ये एन चैनल के मॉसफेट है, हम चेक कर रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पे वोल्टेज प्रेजेंट है। यहाँ पे देख सकते हो एक पॉइंट पे वोल्टेज आ रही है, एक पे हमारी देखने को नहीं मिल रही है। अब हम इसे एसी वोल्टेज पे लगाते हैं, जीरो छः जीरो छः वोल्टेज मिल रही है नहीं मिल रही है। जो हमारा मॉसफेट है, बीच वाली पिन है, ड्रेन पिन जो है, और प्लस से, ड्रेन से और प्लस से और माइनस से और ड्रेन से, तो इन पे हमें वोल्टेज चेक करनी होती है, कुछ जा रही है नहीं जा रही है।
तो ये देख सकते हो दोस्तों, हमारी कोई वोल्टेज अभी नहीं दिखाई दे रही। तो देखिए मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये पहले सिस्टम समझ लीजिए। ये जीरो बारह से इधर सप्लाई सेक्शन है, ये ये हमारे यहाँ पे जीरो बारह से दोस्तों तीस जीरो तीस में कन्वर्ट करता है। ये ये जो इतना एरिया ना, ये आप देख पा रहे हो ये सीन, ये हमारी पूरी पावर सप्लाई है। ये यहाँ पे आईसी लगी हुई है और यहाँ से हमारी जीरो बारह वोल्ट जाती है। ये जीरो बारह वोल्ट जाने के फ्यूज़ के बाद तुरंत ही यहाँ पे, यहाँ से फ्यूज़ जाने के बाद ये यहाँ पे इस कैपेसिटर पर आती है। इस कैपेसिटर सीधा निगेटिव वाली मॉसफेट पर आती है। यहाँ पे जो देख सकते हो ये जो मॉसफेट लगे हुए हैं कोने पे, ये दो, इसकी ड्रेन पिन पर आती है, ठीक है, सॉरी सोर्स पिन पर आती है, ड्रेन से आउटपुट होती है और गेट पे सिग्नल मिलता है। तो दोस्तों बीच वाली पिन से आउटपुट होती है और दोस्तों पिन नंबर थ्री से यहाँ पे इनपुट आती है इसमें। तो इनपुट तो इसमें प्रॉपर जा रही है लेकिन आउटपुट नहीं आ रही है। अब उस चीज़ को कंफर्म करने के लिए आउटपुट क्यों नहीं आ रही वो चीज़ देखेंगे। पहले हम इसकी ड्राइव चेक करेंगे। ड्राइव चेक करने के लिए मल्टीमीटर को 20 वोल्ट डीसी पे लगाया हमने। देखिए इसका आपको सिस्टम समझना होगा, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ड्राइव में हमारी कुछ वोल्टेज आती हैं, निगेटिव प्रोब लगाई, पहले देखिए 12 वोल्ट प्रेजेंट है, ये देख सकते हो 12 वोल्ट बिल्कुल फिक्स प्रेजेंट है यहाँ पे, और आउटपुट में अभी कोई वोल्टेज नहीं आ रही। जब तक ये आउटपुट की वोल्टेज नहीं बनेगी दोस्तों, जब तक हमारा सेट ऑन नहीं होगा। तो एक न्यूट्रल पे प्रोब लगा के रखी, सॉरी निगेटिव पे, और पिन नंबर वन पे लगा रहे हैं तो मॉसफेट की देखिए इस पर भी गेट की लाइन आ रही है, और ये देख सकते हो इस पर भी गेट की लाइन आ रही है, तीन साढ़े तीन वोल्टेज प्रॉपर आ रही है, लेकिन आउटपुट में कोई भी वोल्टेज अभी नहीं है। ठीक है, हमारी आउटपुट में कोई वोल्टेज नहीं आ रही, यानी कि मॉसफेट के बीच वाली पिन से जो आउटपुट होती है अब वो नहीं आ रही, कोई बात नहीं है, वो दोस्तों माइनस माइनस भी हो सकती है, प्लस माइनस भी हो सकती है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे फॉल्ट अलग ही दिख रहा है, मॉसफेट शॉर्टिंग नहीं है, शॉर्टिंग होती है तो दोस्तों यहाँ पे ब्लास्ट हो जाता है, क्योंकि निगेटिव पे और पॉजिटिव पे दोस्तों वहाँ पे सप्लाई जा रही है। तो हम यहाँ पे जो देख रहे हैं कुछ जो कनेक्टर है, ये जो पिनें लगी हुई हैं, यहाँ पे जो पिन लगी हुई है, सोल्डिंग हुई हुई है, यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है जो ट्रोइडल, मैं थोड़ा सा सही तरीके से करता हूँ कैमरे को, देखिए यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर लगा हुआ है इसकी पिने हुए दोस्तों डाई सोल्ड हो रहा है, मैंने अभी आपको दिखाया। तो दोस्तों इनको मैं एक बार दोबारा से सोल्डिंग कर लेता हूँ। देखिए आपके सामने सोल्डिंग कर रहे हैं यहाँ पे, क्योंकि अभी आपने देखा यहाँ पे सोल्डिंग जो है वो लीकेज हो चुकी है। उसका भी रीज़न है यहाँ पे बहुत बड़ा, अभी मैं आपको बताऊंगा क्यों हो रही है, मतलब उसकी सोल्डिंग हिल चुकी है, वो हिलनी नहीं चाहिए थी। बनाने वाले की यहाँ पे छोटी सी गलती है, वो चीज़ मैं अभी आपको दिखाऊंगा यहाँ पे क्या गलती कर रखी है। देखिए हम इस पर यहाँ पे सोल्डिंग कर ली है, अभी एक दो लैग और रह गई है, उस पर भी हम सोल्डिंग कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों कंडीशन क्या फंसी हुई है, यहाँ पर जो है ये पिने हैं आपस में दोस्तों हिल हिल के सोल्डिंग इन्होंने छोड़ दी है। जब सोल्डिंग छोड़ देती है तो दोस्तों वोल्टेज तो यहाँ पे आ रही है, लेकिन आउटपुट में कोई भी वोल्टेज नहीं जा पा रही है। भाई हम 12 वोल्ट इनपुट करा रहे हैं और मॉसफेट भी नहीं फट रहे, आईसी से जो ड्राइव है इसकी वो भी आ रही है भाई मॉसफेट पे, और आउटपुट हमारी ट्रांसफार्मर से फिर भी नहीं आ रही। तो इसका रीज़न क्या है साफ साफ दोस्तों, हमारा ये जो ट्रांसफार्मर है या तो ये ख़राब है या इसकी अभी पिन जो है सोल्डरिंग ख़राब हो चुकी है।
तो अभी हम इन पर अच्छे से सोल्डिंग कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अगर हम सोल्डर ऊपर से भेज रहे हैं तो नीचे को जा रहा है। तो हम साइड से किया तो दोस्तों देख सकते हो सोल्डरिंग प्रॉपर हो चुकी है। देख सकते हो सोल्डरिंग अब प्रॉपर इन पे पिनों पे हो चुकी है। पिन दोस्तों सोल्डरिंग हिली हुई थी। अब देखिए ये जो ट्रांसफार्मर है दोस्तों, इसके बीच में दोस्तों गोंद या ग्लू कुछ ऐसी चीज़ गिरनी चाहिए थी जिससे कि ये वाइब्रेशन से, हमिंग से या गंदगी से दोस्तों ये हिले ना। अब इस पर वो चीज़ हम करके देंगे, पहले आपको चेक कराते हैं। तो यहाँ पे बारह वोल्ट इनपुट कराते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, पहले यहाँ पे लाइट भी नहीं जल रही थी नीली कलर की, देखिए अब इसमें नीली कलर की लाइट भी जलने लगी है। पहले नीली कलर की लाइट भी नहीं थी इसमें, ठीक है ना, आपको दिखाई ना हमने, पहले लाइट भी नहीं थी। अब दोस्तों देखते हैं वहाँ पे, देखिए बारह वोल्ट इनपुट और आउटपुट देख लेते हैं फिर से। ये देखिए दोस्तों, अभी यहाँ पे वोल्टेज थोड़े ज़्यादा है, मैं 200 वोल्ट पे लगाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों 32 वोल्ट और ये देखिए दोनों में तरफ, यानी कि माइनस के वोल्टेज और प्लस के वोल्टेज 32 32 बन चुके हैं। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे सबसे पहले मॉसफेट चेक किए, मॉसफेट के बाद मतलब ड्राइव चेक करी, वो प्रॉपर आ रही हैं, फट भी नहीं रहे हैं, फिजिकली फ्यूज व्यूज ठीक है, बारह वोल्ट सब चीज़ देख ली, लेकिन फिर भी आउटपुट नहीं हो रही थी। तो हमने ट्रांसफार्मर पे डाउट लगा, इस पर सोल्डिंग दोबारा की, भाई आपको दिखा दिया कि वहाँ पे सोल्डिंग लूज़ है, भाई आपके सामने था जो भी था, क्योंकि कभी चलता है कभी नहीं, तो इसका मतलब सीधी सी बात है कहीं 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 ना कहीं लूजिंग है। तो हमने यहाँ पे दोस्तों सोल्डिंग करी और दोस्तों वो सप्लाई बन चुकी है। अभी दोस्तों इसे चला कर भी चेक कर लेते हैं। हम यहाँ पे स्पीकर की पिनों पर लगाते हैं। भाई जो हमारे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, ट्रांजिस्टर की pin number three emitter emitter से आउटपुट है और एक ग्राउंड है, क्योंकि वहाँ पे तीस जीरो तीस है तो जीरो वाली पिन को ग्राउंड मान लेते हैं। और यहाँ पे दोस्तों बारह वोल्ट इनपुट करा के सिग्नल, कोई भी सिग्नल रख के एक बार देखते हैं चलता है नहीं चलता है। दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं ले रहे, कोई चार्ज नहीं ले रहे, प्लीज़ यार आपसे निवेदन है। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा मतलब बढ़िया चल रहा है, काफ़ी अच्छी ऑडियो आ रही है, देख सकते हो। ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं है, इसी तरह से आपको रिपेयर करना है। दोस्तों हमने ऑलरेडी इस सेटअप पे पूरी वीडियो बना भी रखी है, इसकी सप्लाई के बारे में, इसके एम्पलीफायर सेक्शन के बारे में पूरी सिस्टम समझा रखा, हमारे चैनल पे जाके देख सकते हो। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगा मैं कमेंट में जरूर बता देना, वीडियो अच्छी हो तो लाइक कर देना, दोस्तों शेयर कर देना। आज के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन सुबह अच्छा।